hello friends, कैसे हैं आप सब? आई होप बिल्कुल ठीक होंगे। फ्रेंड्स, सावन का आया त्योहार और लेकर तीजों की बहार। तो आज हम क्या बनाएँगे? घेवर। आज मैं आपको एक इंस्टेंट ghever बनाना बताने वाली हूँ, जिसे आप आसानी से बनाकर दो मिनट में ही इंजॉय कर सकते हैं।
इसके लिए मैंने दो ब्रेड के स्लाइस लिए हैं, देसी घी लिया है थोड़ा सा और ये malai ली है, इलायची पाउडर, थोड़े से ड्राई फ्रूट्स और एक चम्मच पिसी चीनी। अब मैं ब्रेड के स्लाइस को एक कटोरी की हेल्प से एक राउंड सर्कल में काट लूँगी। देखिए कितने इजीली कट गया है। अब हम इसे किसी बॉटल की कैप से बीच में एक छोटा सा सर्कल बनाएँगे। जिस तरह ghever की शेप होती है ना, हमें ब्रेड को सेम वही शेप देनी है। मैंने अपने दोनों स्लाइस काट लिए हैं। आप गैस पर एक पैन रखते हैं, उसमें थोड़ा सा देसी घी डालेंगे और हम अपने ब्रेड स्लाइस को कुरकुरा होने तक सेक लेंगे। देखिए ऊपर से भी थोड़ा सा घी लगा दिया है। अब ये दोनों तरफ से क्रिस्पी होने तक मैं इसको सेक लूँगी। अब हम अपनी malai तैयार कर लेते हैं। malai में पीसी हुई चीनी मिलाई है, इलायची पाउडर मिलाया है और इसको एक स्पून की हेल्प से मिक्स करेंगे। हम इसे ज़्यादा नहीं फेंटना क्योंकि हमें malai का लच्छेदार malai वाला टेक्सचर रखना है इसका। हमारे दोनों ब्रेड के स्लाइस अच्छे से फ्राई हो चुके हैं जो हमने सेक लिए थे। अब हम उनको एकदम से गर्म ब्रेड के स्लाइस पर malai नहीं लगानी है, आप उसको दो मिनट के लिए छोड़ दीजिए। उसके बाद हम उसके ऊपर malai का अपना जो मिक्सचर है वो इस तरह से लगाएंगे, देखिए सर्कल करके। और ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगेंगे और ये झटपट से बन जाएंगे, दो मिनट में ही बन जाएंगे फ्रेंड्स। देखिए इस तरह से आप इसके ऊपर अपनी malai वाला मिक्सचर असेंबल कर लीजिए। मैंने दोनों ब्रेड के स्लाइस को इसी तरीके से कर लिया है। अब हम इस पर अपने ड्राई फ्रूट्स लगा देते हैं। ड्राई फ्रूट्स को मैंने चिप्स कटर में बारीक बारीक चिप्स बना लिए हैं, जिससे ये देखने में भी सुंदर लगते हैं। मैंने अपने दोनों जो ghever बनाए हैं ये असेंबल कर लिए हैं। देखिए फ्रेंड्स कितनी जल्दी से बन जाते हैं और खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगेंगे। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को like, share and subscribe bell के साथ ज़रूर कीजिए। Thank you.